मद्धी प्रदेश में शिवराज सरकार दोरा एक जुलाई से सभी 59 जिला कलेक्टरों को राश्टी सुरक्षा कानून के तहट किसी भी वेक्ती को ग्रिफतार करने का अधिकार दे दिया गया है इसके विरोध में आम अधिपार्टी के प्रदेश सेयोजक आलुक अगरवाल गुरुवार को राजदानी भुपाले स्थित बोर्ड ऑफिस चौराई पर 24 गंटे के उपवास पर बैठे हैं उन्होंने कहा कि शिवराज सरकार प्रदेश में आपातकाल की स्थिती पैदा कर रही है आम आदमी की मांग है किस आदेश को टतकाल वापस लिया जाए जिवराज सिंग चौहान ने एक जुलाई से राश्टी सुरक्षा कानून के तहत 51 जिले के सभी कलेक्टरों को यह अधिकाल दे दिये गए कि वो किसी भी व्यक्ति को बिना किसी आदेश के बिना कोई सूचना के ना सिर्फ गिरिफतार कर सकते हैं वो प्रदेश के अलावा पूरे देश में भी उसको कहीं रख सकते हैं यह लोक्तंत की अत्या है आज किसान दर्द से करा रहा है आज व्यापारी शंकाओं के आवाज उठा रहा है इन सारी आवाज को कोचलने के लिए यह रासुका लगाई है आम आद भी पार्टी का मानना है कि यह गोशित आपातकाल लगा दिया गया है इसलिए हम 24 गंटे का उपवास करके यह मांग कर रहे हैं कि ततकाली रासुका अटाई जाए अगर नहीं अटाई जाती है ना सिर्फ हम लोग एक जुलाई से अनिशित काली संगश करेंगे हम कानूनी कारवाई भी करेंगे बोपाल से EMS TV के लिए केमरामेंट डैनी खान के साथ राम पवार की रिपोर्ट